तो दोस्तों, आप सबने तो सुना होगा कि भारत का रेलवे सेक्टर कितना तेजी से बढ़ रहा है। आज हम उन स्टॉक्स की बात करेंगे जो इस ग्रोथ को चला रहे हैं। पहला स्टॉप इंडियन रेलवे कैटरिंग एंट टूरिजन कॉर्पोरेशन यानी IRCTC रेलवे टिकेटिंग और कैटरिंग में करांती लाने के लिए मशहूर IRCTC अपने जबरदस्त ग्रोथ और इनोवेशन के लिए इंवेस्टर्स का फिवरेट है। अगला नाम है रेलविकास निगम लिमिटेड यानी RVNL ये लोग देश भर में जो बड़े-बड़े रेल इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स आप देख रहे हैं उनके पीछे हैं। ट्रैक बिछाने से लेकर पुराने ट्रैक्स को इलेक्रिफाई करने तक RVNL अप्ग्रेड और एक्स्पैंशन का बाच्शा है। अब बात करते हैं IRCON International Limited की। कंस्ट्रक्चन में माहिर ये लोग सिफ रेलवे नहीं बनाते हैं। हाइवेज, पुल वगेरह भी बनाते हैं जो उन्हें आपके स्टॉक पोट्फोलियो के लिए एक डाइवर्सिपाइट बेट बनाता है। रेलवे स्टेशनों पर हाइवेज इंटरनेट मुहया कराने वाला रेलटेल पूरे भारत को तेज रफ़तार से जोड़ रहा है। ये सिर्फ ट्रांस्पोर्ट नहीं, टेक्नोलोजी और कम्युनिकेशन की बात है। हमारे पास है कंटेनर कॉर्पोरेशन ओन अफ इंडिया यानी कॉंकोर, ये लोग फ्रेट और लॉजिस्टिक्स मैनेज करते हैं, जिससे सामान पूरे देश में आसानी से और तेजी से पहुंच सके। इकॉमर्स के बढ़ने से कॉंकोर का रोल पहले से भी ज्यादा अहम हो गया है। इन स्टॉक्स पर नज़र रखना भारतिय स्टॉक मार्केट में सफलता का टिकट हो सकता है।